अस्सलाम वालेकुम ये एक मैंने छोटा सा प्यारा सा फ्रॉक स्टिच किया है। हाँ summer ड्रेस है, ये लॉन पे है। और ये मैंने किस तरह से बनाया है, ये सारी डिटेल आपसे शेयर करूँगी। ये हमारी नूरुल ज़ुहा का है, जो अब छठे महीने में है। तो जो बच्चे पाँच माह से लेके मेरा ख्याल ये सात माह तक हों, उनके लिए ये एक बेस्ट साइज़ भी है और आइडिया भी है। तो ये मेरे पास पीस घर बचे हुए थे ट्राउज़र के कपड़े के। ये नूरुल ज़ुहा की मम्मा का ही सूट था। आ, उसके ट्राउज़र का ये कपड़ा था सेल्फ प्रिंट सा लॉन कॉटन। तो मैंने उन पीसों को जोड़ के ये फ़्रॉक बनाई है साथ इसका जांगिया भी बनाया है। ये देखें मैं आपको दिखाती हूँ। इस फ़्रॉक की जो लेंथ है वो सोलह इंच है और नीचे से इसका दामन यहाँ से ये सत्ताईस इंच खुला है और पेटी इसकी इतनी छोटी सी है, चार इंच की, तीरा इसका साढ़े आठ इंच है और यहाँ से चेस्ट से ये ग्यारह इंच है। यहाँ से तेरह इंच हो जाएगी क्योंकि मैंने हाफ कंधा जो है ये देखें पेटी में से बनाया और नीचे से थोड़ा सा अगर आप इंच डेढ़ इंच कंधा नीचे वाले पोर्शन से बनाएंगे तो इस तरह फ़्रॉक का स्टाइल बड़ा ही प्यारा खुला खुला सा बनता है और कंधा भी खुला हो जाता है और फ़्रॉक भी खुली खुली बनती है। तो ये मेरे पास इस तरह से पीस थे, जिस जिस तरह मेरे पास पीस थे मैंने उसी उसी हिसाब से डिज़ाइनिंग की है। मैं आपके साथ सारी शेयर करती हूँ। ये आगे मेरे पास एक लंबा पीस था जिसके मैंने तीन पीस बनाए, ट्राउज़र में से लंबा पीस बचा हुआ था। मैंने जितनी मुझे पेटी की इसकी लेंथ चाहिए थी उस हिसाब से ऊपर चार इंच है तो ये सोलह इंच है, तो बाकी मैंने उस हिसाब से नीचे से ये जितना मेरा पीस था उसमें तीन पीस बनाए और उसे फिर ये सीढ़ी लेस से मैंने इकट्ठा किया, जोड़ा और फिर उसकी मैंने ये फ्रंट वाली पेटी बनाई और बैक वाली पेटी भी मैंने ऐसे ही, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें बैक वाले मैंने पीछे ये बटन टेक रखा है लंबा नीचे तक। मैं हमेशा बताती हूँ आपको कि बटन टेक नीचे तक लाया करें। यहाँ तक अगर हम बटन टेक रखते हैं तो वो खुला नहीं, इतना आसानी से बनता नहीं है, उसमें तंग रहता है पहनाने में। अगर आप थोड़ा सा बटन टेक को नीचे ले आते हैं तो इस तरह से ये बहुत ही खुला हो जाता है और आसानी से पहनाया जाता है। तो बता ये रही थी कि मेरे पास ये पीछे ये मैंने ये देखें जोड़ डाला हुआ है, जोड़ के ऊपर फिर मैंने साइडों पे ये दो सिलाइयाँ सफाई से लगा दी हैं, वो पता ही नहीं चलता कि यहाँ पे जोड़ है। ये देखें, और ये मेरे पास पीछे मेरे दो पीस थे, उतना ही खुला मैंने दो पीसों में पीछे बना दिया। आगे मैंने सीढ़ी लेस लगानी थी, इसलिए मुझे तीन पीस करने पड़े, क्योंकि दो पीसों में एक सीढ़ी लेस लगी, अच्छी नहीं लगनी थी। तो ये सादा सी सिंपल सी बेबी फ्रॉक है। गले पे इस पे रेब कपड़ा उल्टी साइड पे लगा के इधर फ्रंट की तरफ मैंने पलटा है। बहुत ही सफाई से, बहुत ही प्यारा गोल गला आराम से बच्चे का बन जाता है। गला दो इंच डीप है और इधर से चार इंच खुला है। डबल करेंगे तो जब कटाई करेंगे तो दो इंच ही आप इसको खुला काटेंगे, दो इंच ही गहरा काटेंगे। और कंधों पे भी मैंने वैसे ही रेब कपड़ा लगाया है, नीचे रख के फ्रंट की तरफ मैंने उसे सिलाई लगा दी है। और इसके नीचे मैंने ये घर मेरे पास पड़ी हुई थी, इससे मैच होती डोरी, ये बहुत ही सस्ती सी डोरी होती है। ये इस किस्म का गुच्छी एक दफ़ा मैंने पता नहीं तीस चालीस रुपए में ली थी, कई जगह यूज़ की, अभी भी इतनी बची पड़ी है। तो ये लगाई मैंने तीन दफ़ा आगे पीछे सारे दामन पे। इससे दामन इस तरह से अकड़ा सा खुला सा हो गया, खुला खुला जुड़ा जुड़ा सा नहीं यानी। और इसके नीचे फिर ये एक शटल लेस लगाई है। तो ये दामन का बड़ा ही प्यारा डिज़ाइन बन गया। ये डोरी बड़ी आसानी से मशीन से आम पैर से लग जाती है, इसके लिए कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। मशीन के नीचे आके आराम से लग जाएगी, सिलाई वाले पैर से, चेंज नहीं करना पड़ेगा कोई। और इसके ऊपर मैंने ये embroidery करवाई है, दरमियान में मिरर है और साइडों पे सादा ये टांका जो होता है पत्ती पत्ती का वो है। तो ये पत्तियाँ पत्तियाँ सी हैं, तीन एक साइड पे, तीन एक साइड पे, तीन एक साइड पे, तीन एक साइड पे, इस तरह से ये तीन तीन पत्तियाँ चारों तरफ हैं। तो ये मोटिफ सा बन गया है। और ये उसी कलर का मैंने बनवाया, थोड़ा सा उससे डार्क ताकि नज़र आए। बिल्कुल सेम कलर लगवाती तो वो शायद इतना नज़र ना आता, इसलिए मैंने कहा था कि थोड़ा सा डार्क कलर लगवा दें। ये हमारे यहाँ बहुत आसानी से एक आती हैं अम्मा कढ़ाई वाली, वो ख़ुद ही ले जाती हैं, ख़ुद ही दे जाती हैं बना के। तो ये मुझे कोई इतना मुश्किल नहीं होता उनसे काम करवाना। तो इसके साथ मैंने सेम इसी के बचे हुए पीसों में से ये इसका जांघिया बनाया है। उसके भी मैंने ये दो दफ़ा नीचे पहुँचे पे डोरी लगा दी और नीचे इलास्टिक डाला है पहुँचों पे और खुला सा बनाया है। माशाल्लाह हमारी नूरुल ज़ुहा है भी सेहतमंद, और जब बच्चे डायपर वगैरह पहनाते हैं तो फिर खुले खुले जांघिए जो हैं अच्छे लगते हैं। तो ये साथ सेम जांघिया है और ये फ़्राक है। और ये बिल्कुल मुझे सिर्फ़ इसकी embroidery देनी पड़ी है, बाकी समझे फ्री में इतनी प्यारी मेरी ये फ़्रॉक बन गई है। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। अल्लाह हाफिज़।